हम लोग कितना भी खाएंगे आपका वेट नहीं बढ़ेगा।
Good boy, good boy.
तो हम ना अपने भाग्य से जितनी अधिक उम्मीद करते हैं वह हमें उतना ही निराश करता है। यदि हम भाग्य से ज़्यादा अपने कर्म पर विश्वास रखेंगे तो अपेक्षाओं से अधिक ही मिलेगा। जब टूटने लगे हौसले तो बस ये याद रखना, बिना मेहनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते। ढूंढ लेना अंधेरों में अपनी मंजिल, क्योंकि जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते। याद रखना, जिस भी लक्ष्य को आप लगातार अपने दिमाग में रखते हैं उसे आप एक दिन ज़रूर पालेंगे। हर दिन खुद को बदलने के लिए मेहनत करो। किस्मत की रोटी तो जानवरों को भी मिल जाती है। जिस दिन आपका काम आपके मूड से ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगा ना, उस दिन आपको सफल होने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो चलिए आज के दिन की शुरुआत हो चुकी है एक गिलास पानी के साथ।
नमस्कार, आदाब, खमा गड़ी वड़क्कम, मैं सत श्री अकाल, मैं Rekha आप सबका स्वागत करती हूँ आज के अपने न्यू ब्लॉग में। तो चलिए बने रहिएगा ब्लॉग में एंड तक, और जो भी चैनल पर नए आते हैं उनका दिल से बहुत बहुत स्वागत है, और आप सबके इतने प्यार सपोर्ट के लिए बहुत बहुत thanks. तो अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं तो आपका दिल से thanks, और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें।
तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप सभी के साथ अपना अर्ली morningroutine. और मेरी सुबह की शुरुआत हो जाती है चार बजे से, और चार बजे से साढ़े चार बजे तक का टाइम मैं अपने आप को देती हूँ। थोड़ा सा फ्रेशनेस महसूस करने के बाद ही अपने सारे कामों को शुरू करती हूँ। और यहाँ पे देखिए मैंने सबसे पहले लगा दिया है मशीन, और कपड़े वॉश करने बहुत ज़रूरी होते हैं। और आज मैं शेयर करूँगी आप सबसे Multitasking, इसके क्या-क्या फ़ायदे आप सबको हो सकते हैं। तो देखिए नंबर वन मैंने मशीन लगा दी है और साथ-साथ में मैंने यहाँ कटिंग और चॉपिंग भी कर ली है। तो उठने के तुरंत बाद ही मैंने दस पंद्रह मिनट अपने आप को दिए और उसके बाद मैंने जो चॉपिंग थी वो की, और साथ ही साथ मैंने चने भी बॉईल कर लिए थे। और उसके बाद मैं चली गई थी नहाने, और नहाने के बाद मैंने लगा दिया था मशीन। और ये देखिए साथ साथ ही अब मैं लंच और breakfast दोनों की तैयारी करके और यहाँ दोनों का काम एक साथ ही मैं फिनिश करने वाली हूँ। तो हस्बैंड अभी सो रहे हैं, तो मैंने सोचा breakfast में अभी टाइम है और तब तक मैं तड़का लगा लेती हूँ सब्जी में। तो आज मैं बहुत ही यमी सी सब्जी आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ, प्रोटीन से भरपूर। और यहाँ पे, अ, जीरा और सारे तड़के को मैंने अच्छे से भून लिया है। उसके बाद मैंने मटर इसमें ऐड कर दिया है और मटर के बाद मैं टमाटर डालूँगी।
तो आप अगर मटर डालने से पहले अगर टमाटर डालेंगे ना तो जो आपकी मटर है वो थोड़ी सी कड़ी रह जाती है और अच्छे से नहीं गल पाती है। मट जो टमाटर होता है उसमें विटामिन सी ज़्यादा होता है तो उसके खट्टेपन से जो मटर है वो थोड़ी कच्ची रह जाती है। तो इसलिए मैंने पहले मटर उसके बाद टमाटर ऐड किया है। और यहाँ पे जो मैंने breakfast के लिए चने रखे थे वो भी मैंने उसी में ऐड कर दिए हैं। तो हस्बैंड जी कह रहे थे कि उसी में डाल दो और हम लोग breakfast नहीं खाएँगे, सीधा लंच ही करेंगे। और बस चाय पी लिया था हमने रस के साथ ही थोड़ा थोड़ा। तो हस्बैंड भी उठ चुके थे और ध्रुव उठ गया था, तो दोनों अभी गए हैं नीचे थोड़ा टहलने के लिए। तब तक मैं यहाँ का काम भी फिनिश कर लेती हूँ। तो Multitasking से क्या होता है, हमारा एक ही समय में बहुत सारे काम हो जाते हैं और हमारा बहुत सारा टाइम बच जाता है। तो आज मैंने बेडशीट को भी चेंज कर दिया है और अभी सब्जियाँ मेरी धीमी धीमी आंच पे थोड़ी सी पक रही हैं। मसाले मैंने उसमें ऐड नहीं किए हैं अभी, मसाले थोड़ी देर के बाद ऐड करूँगी। तो मैंने तब तक सोचा कि मैं यहाँ का जो आ, काम है वो निपटा लेती हूँ। तो वॉश अभी चल रहा है मशीन का मेरे, और मैंने देखिए यहाँ का भी बेडशीट चेंज कर दिया है। और सारे कामों को आप फास्टली और टाइम सेट करके करेंगे तो मैं टाइम को सेट कर लेती हूँ पहले ही रूटीन में कि मुझे इतने टाइम में काम को निपटाना है। लेकिन बीच में अगर बाबू परेशान करने लग जाता है तो थोड़ा सा मेरा जो टाइम मैनेजमेंट है वो बिगड़ जाता है, बट मैं सारे काम आराम से कर पाती हूँ। तो winter में ना बस एक चीज़ का थोड़ा सा ये फ़ायदा तो रहता है कि जो छोटे बच्चे होते हैं एक से दो साल के, वो थोड़ा लेट ही उठते हैं सोकर, क्योंकि अगर हम उन्हें लेट से सुलाएंगे तो वो लेट ही उठेंगे। तो यहाँ पे कुछ गाजर को ना मैंने breakfast के लिए ग्राइंड करके रख लिया था, तो वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और बहुत ही यमी सी आज सब्ज़ी बन के रेडी होने वाली है। तो आप ना इसे breakfast में भी खा सकते हैं पूरी के साथ या फिर किसी और किसी चीज़ के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। तो देखिए सब्ज़ी मैंने अच्छे से बंद कर दिया है कुकर सारे मसालों को डाल के, और जो बेडशीट मैंने निकाला था उसको भी निकाल दिया है धुलने के लिए। और साथ ही साथ में मैं यहाँ पे झाड़ू भी लगा ले रही हूँ। और ध्रुव आ चुका है, तो हस्बैंड जी चले गए हैं बाहर ध्रुव को छोड़ के। और अब इसकी और सारे काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर ही है, तो मुझे इसे भी संभालना है और साथ साथ में अपने सारे कामों को भी संभालना है। तो बाबू को सिर्फ मैंने दस मिनट दिए हैं उसके फेवरेट कार्टून देखने के लिए। इन दस मिनट में मैं सारा काम फिनिश कर लूँगी। और यहाँ पे देखिए जो ये ऑर्गेनाइज है इसको मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी। तो मैं इसे पंद्रह से और बीस दिन में एक बार डीप क्लीनिंग ज़रूर देती हूँ। और बस इसको ना नीचे से अगर आप पेपर डाल के जो भी आपके सब्जी वेजिटेबल्स जो भी हैं उसको आप रखेंगे तो कोई भी इतना बुरा नहीं लगेगा, बहुत ही अच्छा लगता है। और साथ साथ ये गंदा भी जल्दी नहीं होता है।
तो सब्ज़ी मेरी दो सीटी में कुक हो चुकी है और जो बर्तन रह गए थे यहाँ पे breakfast के तो वो भी मैं साथ साथ में क्लीन कर लेती हूँ। तो ध्रुव को आठ मिनट लगभग हो चुके हैं कार्टून देखते हुए और अब मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है। तो इसी बीच में मैं आ गई थी छत पे तो ध्रुव को अपने साथ ही ले आई थी और कपड़े सारे वॉश हो चुके थे। तो ध्रुव के मैंने कपड़े निकाल दिए हैं मतलब जो उसका कैप वगैरह था वो निकाल दिया है। और इसको आज विटामिन डी भी नहीं मिल पाया क्योंकि आज मैं काम में ज़्यादा व्यस्त हो गई।
और
और जब मैं इस तरह के काम करती हूँ तो मैं हमेशा ध्रुव को अपने काम में इन्वॉल्व करती हूँ और उसे अच्छा लगता है। तो वो एक एक कपड़ा मुझे उठाकर देने की कोशिश कर रहा था कि मम्मा मैं उठाकर देता हूँ आपको और आप डालो। तो मैंने मना किया, तब वो हटा। लेकिन जो उसके शूज़ थे जो मैंने वॉश किए थे, फिर वो उनको बार बार देख रहा था कि मम्मा ने यहाँ क्यों रखे हैं मेरे शूज़ और उसको अभी पहनना है, लेकिन अभी वो गीला था तो बार बार से उठा ले रहा था और बस कपड़े डाल के ही जैसे मैं आई और पानी को मैं यहाँ रख गई थी गर्म होने के लिए तो पानी गर्म हो चुका था, इतने में मैं आई तो ध्रुव को मैंने अच्छे से इसका मसाज करके और मसाज ना मैं winter में हमेशा इसको देसी घी या सरसों ऑयल को मिला के दोनों को और फिर मैं करती हूँ तो ध्रुव को मैंने नहला दिया है और नहलाने के बाद मैंने इसको दे दिया है गरम गरम अदरक वाला दूध। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है बच्चों के लिए। तो ध्रुव पी लेता है तो मैं दे देती हूँ और बच्चे नहीं पीते हैं वैसे अदरक वाला दूध बहुत कम पीते हैं और इसको भी नहीं अच्छा लगता है, लेकिन जब इसे भूख लगती है तो ये पी लेता है आराम से, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती पीने में। तो देखिए कितने कितने आराम से और कितने फास्टली मैं मॉर्निंग का काम अपना फिनिश कर लेती हूँ। और साथ ही साथ में मैं यहाँ बना रही हूँ थोड़े से चावल ध्रुव के लिए, उसको बहुत पसंद है नमक वाले चावल। तो हल्का सा मैंने इसमें हल्दी भी डाल दिया था और बस लंच का टाइम भी हो गया था साथ ही साथ काम करते करते मेरे। तो हस्बैंड जी आ चुके थे लंच करने के लिए तो चलो आप आप भी आ जाइए अब लंच करने के लिए। और बहुत ही यमी सी recipe आज बनकर तैयार है और एकदम पेट भरने वाली। तो जो मैंने गाजर ग्राइंड की थी breakfast के लिए, उसको मैं लंच में यूज़ कर रही हूँ, कुछ मैंने बचा दिया था तो बस इसको साइलेट के तौर पे। और मैंने साथ में यहाँ पे बनाई है आज गर्मा गर्म Makka ki roti और मुझे बहुत पसंद है Makka ki roti सूखी सब्ज़ी के साथ। तो साग के साथ तो होती है सभी की फेवरेट, पर मुझे इस तरह की सूखी सब्ज़ी के साथ भी बहुत अच्छी लगती है और हस्बैंड जी ने भी खा ली थी। और अब मैं शेयर करूंगी आप सबके साथ एक वाटर रेमेडी और ये बहुत ही कमाल की ड्रिंक है। winter में आपके वेट को बहुत तेज़ी से घटाना शुरू करती है और जो भी फूड आप खाएंगे उसकी कैलोरी आराम से ये बर्न कर देती है। तो यहाँ मैंने कुछ अजवाइन ले लिया है, थोड़ा सौंफ ले लिया है, थोड़ा सा ले लिया है मेथी दाना। आप और भी चीज़ें ले सकते हैं, अगर लौंग और ब्लैक पेपर इन सब चीज़ों का अगर आपको टेस्ट अच्छा लगता है तो आप ले सकते हैं। तो मुझे सिर्फ इन तीन चीज़ों का टेस्ट अच्छा लगता है और मैं ले लेती हूँ और आप कलौंजी भी ले सकते हो। तो देखिए इन सबको बॉईल करके ना पानी में और अच्छे से आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं पानी को और आराम से दो दिन तक आप पी सकते हो। तो मैं दिन भर तो नहीं पीती हूँ इसको, लेकिन हाँ दिन में दो से तीन बार मैं इसे ले लेती हूँ, जैसे खाने के बाद और नाश्ते के बाद या फिर मॉर्निंग में जब आप सोकर उठते हैं तब आप इस पानी को ले सकते हैं। और ये जो स्वीट्स है इसको मैं वेस्ट नहीं करती हूँ, इसको ये रीयूज़ कर लेती हूँ।
बहुत ही बहुत ही हेल्पफुल होता है हमारी बॉडी के लिए और आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिए। हम लोग कितना भी खाएंगे ना, अगर आप ये पानी पिएंगे तो कभी भी आपका वेट नहीं बढ़ेगा और ये बहुत ही बहुत ही अच्छी रेमेडी होती है। कोई ग्रीन टी नहीं यूज़ करनी आपको, कुछ नहीं। अगर आप वीकेंड पे जा रहे हैं या कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं तो ये पानी हमेशा अपने साथ रखिए। आप कुछ भी खाएंगे पिएंगे। और आज अब सर्दियाँ शुरू हो गई हैं और बर्फ़बारी शुरू होने वाली है तो लोग जाएंगे ही जाएंगे ऑब्वियसली, तो ये पानी उनके लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट करेगा। तो आप प्लीज़ ज़रूर अपने घरों में बनाइए इस तरह का पानी, ये बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो हे एवरीवन, अभी टाइम हो गया है शाम के छः बज गए हैं और मैं जा रही हूँ संध्या करने के लिए। तो सोचा ब्लॉग का करती हूँ एंड। और आज का मेरा मॉर्निंग टू इवनिंग रूटीन आप सबको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप सबके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए मेरे ब्लॉग आप सबको कैसे लगते हैं। और मिलूंगी आप सबसे कल के एक अच्छे से टॉपिक के साथ, अच्छी सी recipe के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, enjoy yourself, bye bye, tata. और हाँ, Multitasking करना बिल्कुल मत भूलिएगा, इससे आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी और साथ ही साथ आप अपने बच्चों के साथ बहुत बहुत सारा टाइम स्पेंड कर पाएंगी। तो चलिए मिलती हूँ आप सबसे कल के ब्लॉग में। Bye bye.